हाय एवरीवन, आज मैं आपको टू कलर्स में बहुत ही आसान और प्यारा सा डिज़ाइन बुनना बताऊंगी, जिसके लिए आपको एट प्लस सिक्स के मल्टीपल में फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। तो यहाँ मैंने लिए हैं टोटल बाईस फंदे और कुछ लाइन अपने फर्स्ट कलर से बना लेने के बाद अब जो भी हमारा दूसरा कलर होगा उससे पहले दो फंदे सीधे बुनेंगे। अब नेक्स्ट दो फंदे बिना बुने हम स्लिप करेंगे और अब हम यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे। तो छः फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। फिर दो फंदे हम बिना बुने स्लिप करेंगे। अब देखिए शुरुआत के चार फंदे को छोड़ करके यही आठ फंदे हम रिपीट करेंगे। तो अगेन छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। दो फंदे स्लिप करेंगे बिना बुने ही और लास्ट के दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीके से रिपीट करते हुए आपको रो वन को बना करके कंप्लीट कर लेना है। अब हम रॉन्ग साइड रो टू में आ गए हैं और इस रो को सेम हम रो वन के जैसे ही बुनेंगे। तो पहले दो फंदे सीधे, अब ऊन हम आगे की तरफ लेके आएंगे और नेक्स्ट दो फंदे को बिना बुने हम स्लिप करेंगे। उसके बाद छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब फिर हम दो फंदे बिना बुने ही स्लिप करेंगे। उसके बाद छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। दो फंदे बिना बुने हम स्लिप करेंगे और लास्ट के दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम राइट साइड और थर्ड में आ गए। इस रो में जो भी हमारा फर्स्ट कलर होगा उससे पहले दो फंदे उल्टे बुनेंगे। नेक्स्ट दो फंदे सीधे और अब हम यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे। तो छह फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब दो फंदे फिर हम सीधे बुनेंगे।
अब देखिए इस रो में भी शुरुआत के चार फंदे को छोड़ करके यही आठ फंदे हम रिपीट करेंगे। तो अगेन छः फंदे हम उल्टे बनाएंगे यहाँ पे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। नेक्स्ट दो फंदे सीधे और लास्ट के बचे हुए दो फंदे से हम उल्टे बुनेंगे। तो इसी तरीके से रिपीट करते हुए आपको इस लाइन को भी बना करके कंप्लीट कर लेना है। अब हम रॉन्ग साइड रो फोर में आ गए हैं और इस रो में हम सभी फंदे उल्टे बुनेंगे। तो अब इसी तरीके से सभी फंदे को उल्टे बनाते हुए इस पूरी लाइन को बुन करके हम कंप्लीट कर लेंगे। अब हम राइट साइड रो फाइव में आ गए। इस रो में जो भी हमारा दूसरा कलर होगा उससे पहले छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब नेक्स्ट दो फंदे बिना बुने स्लिप करेंगे। अब देखिए यही आठ फंदे हम फिर से रिपीट करेंगे। तो अगेन छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। दो फंदे बिना बुने हम स्लिप करेंगे और लास्ट के बचे हुए छः फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अब हम रॉन्ग साइड रो सिक्स में आ गए हैं और इस रो को सेम रो फाइव के जैसे ही बनाएंगे। तो पहले छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ऊन आगे की तरफ, नेक्स्ट दो फंदे बिना बुने हम स्लिप करेंगे और फिर हम छः फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। दो फंदे बिना बुने हम स्लिप करेंगे और लास्ट के छः फंदे फिर हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम राइट से रो सेवन में आ गए हैं और इस रो में जो भी हमारा पहला कलर होगा उससे पहले छः फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। नेक्स्ट दो फंदे सीधे। और अब यही आठ फंदे हम फिर से रिपीट करेंगे तो अगेन छः फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। नेक्स्ट दो फंदे सीधे बुनेंगे और लास्ट के बचे हुए छः फंदे जो इसे भी हम उल्टे ही बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो इसी तरीके से बुनते हुए आपको रो सेवन को ही बना करके कंप्लीट कर लेना है। अब हम रॉन्ग साइड रो एट में आ गए और इस रो के सभी फंदे हम उल्टे बुनेंगे। तो अब इसी तरीके से सभी फंदे को उल्टे बनाते हुए इस रो को भी बुन करके हम कंप्लीट कर लेंगे। और रो एट बना लेने के बाद ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसे कंटिन्यू बनाने के लिए आपको फिर से रो वन टू एट को रिपीट करना होगा। और ये जो डिज़ाइन है हमारा इस तरीके से आगे के बनते जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है और बनने के बाद ये बहुत ही प्यारा सा फ्लावर इफेक्ट देता है। तो आप इस डिज़ाइन को बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट, लेडीज़ Cardigan या बेबी ब्लैंकेट्स में अप्लाई कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। Thanks for watching and bye.